शिखा जी दिल्ली से।
राधे राधे।
राधे राधे महाराज जी। महाराज जी, किसी भी जन से अधिक समीपता प्राय मानसिक कष्ट का कारक क्यों बनती है?
हाँ, क्योंकि ममता दुख का हेतु है। ममता दुख का हेतु किसी शरीर से क्या, अपने शरीर से ही, अपने शरीर से भी अधिक प्रेम करोगे तो तुम्हारे दुख का हेतु बनेगी, अगले जन्म का हेतु बन जाएगी।
उपाय?
भगवान से ममता, सबकी ममता ताग बटोरी, भगवान ही बोल रहे, मम पद मन ही बांध बर डोरी।
कोई उपाय बताइए।
भगवान से ममता जोड़ लो, अभी आनंद की प्राप्ति होने लगेगी। प्रभु से, श्री कृष्ण से, श्री राम से, श्री हरि से अपनी ममता जोड़ लो, उससे आनंद की प्राप्ति होने। हमें आनंद क्यों नहीं मिलता दूसरे की ममता से? क्योंकि उसका मन है, उसकी बुद्धि है, और हम चाहते कि हम आपको प्यार करें तो आप मेरे मन के अनुसार चलें, आप मेरी बुद्धि के अनुसार चलें। नहीं, आपका भी मन है, आपकी भी बुद्धि है, तो थोड़े दिनों के बाद अपने अपने मन का रास्ता, तो फिर वो हमको दुख होता है कि हमने इसको इतना प्यार किया, हम इतना समर्पण हुए इसके लिए, लेकिन ये हमारे लिए कुछ नहीं।
अपनी तरफ से इतना करे इंसान और उसके बाद आगे से ना मिले,
हाँ हाँ, ना मिलेगा, नहीं मिलेगा, क्योंकि उसका भी मन है, उसकी भी बुद्धि है, समझ रहे ला? हाँ, इसीलिए अंततोगत्वा जो विवेकी हैं वो पूरे संसार में घूमने के बाद जब देख लेते हैं कि इसमें कोई मेरा नहीं, असली में कोई नहीं, तो वो फिर भगवान की शरण में जाते हैं।
संभलना बहुत मुश्किल हो जाता है।
बड़ा मुश्किल है, बड़ा मुश्किल है। उसी मुश्किल को संभालने के लिए तो अध्यात्म है।
बस आपको जब से सुनना शुरू किया थोड़ा सा लगता है पता नहीं क्या माया,
हाँ, उसी, उसी, उसी को संभालने के लिए अध्यात्म है। भगवान अपने एक भक्त पर जब कृपा करते हैं तो ज्ञान का चश्मा दे देते हैं। उस चश्मे में दिखाई देता कोई अपना नहीं, कोई अपना नहीं। तब मन भागता कि कोई तो अपना होगा, तो वो निकलते हैं भगवान, दूसरा कोई नहीं निकलता। देखो, आपको तब तक कोई प्यार करेगा जब आपसे बढ़कर कोई नहीं मिलेगा, और जिस दिन उसको आपसे बढ़कर लगा, भले ना हो आपसे बढ़कर, लेकिन उसको लगा, वो आपको छोड़ देगा। और ये मन का स्वभाव है, ये मन का स्वभाव है, वो नवम नवम चाहता है।
इतने साल करके वो लगता है कि क्यों ऐसा क्यों हुआ।
नहीं, ऐसा होगा क्योंकि ऐसी रीति है संसार की। हम तो कई बार भरतरी जी का चरित्र सुनाया है, कई ऐसे चरित्र सुनाए। मन की रीति ऐसी है, मन की रीति ऐसी हुई, यहां प्यार नहीं मिल सकता, यहां कोई प्यार नहीं कर, आर पार।
आर पार का निर्वाह, मतलब जिसे और छोर का निर्वाह कहते हैं ना, यहाँ नहीं हो सकता, यहाँ नहीं हो सकता, संसार में नहीं कर सकता। संसार में आपके पास रूप है, आपके पास गुण है, आपके पास धन है, आपके पास बुद्धि, जो देखकर आपसे जुड़ा है वो जब तक है तब तक आपसे प्यार हो। जिस दिन उससे बढ़कर मिल गया तो आपको छोड़ देगा, या वो वस्तु आप पे नहीं तो वो छोड़ देगा, वो फिर निर्वाह नहीं करेगा। वो इसका निर्वाह भगवान करते हैं, भगवान प्यार करते हैं, दूसरा प्यार नहीं करता। हमारे मन में बचपन में यही बात आई थी कि मेरी माँ पधार जाएगी तब फिर मैं कैसे जीऊंगा, मेरे पिता चले जाएंगे तब कैसे जीऊंगा, मेरा भाई चला जाएगा तो कैसे जीऊंगा। तब लगा कि मेरा है कौन फिर, तब लगा वो है तो भगवान, तो भाग फिर भगवान की प्राप्ति के लिए। तो कक्षा नौ में साइंस साइड पढ़ रहे थे, उसी समय फिर भाग पड़े, नाइन्थ पास हुए साइंस साइड, अब भाग पड़े भगवान की खोज में, और पूरा जीवन भगवान ऐसे। तो अब हमारे कोई भूख थोड़ी है कि हमें कोई प्यार करे, हमें कोई मान करे, हमसे कोई मिले, हमें कोई चाह, नहीं। ऐसे महान की प्राप्ति जब हो जाती है, जरा सा अपनापन हो जाए तो संसार छूटने लगता है, फिर उसके प्यार को प्राप्त कर ले तो फिर क्या कहना है। हाँ, अब सब रूपों में वही प्यार कर रहे हैं। देखो, तेरह वर्ष से लेकर पैंतीस वर्ष तक जो हमारे जीवन की यात्रा रही, कभी भरपेट भोजन नहीं मिला, भारी कष्ट, भारी अपमान जब भ्रमण में रहे। पैंतीस वर्ष की अवस्था में vrindavan आ गए थे। vrindavan में जब आए तो जो अब देखो लाखों नेत्रों से भगवान प्यार करते हैं, लाखों नेत्रों से। सुबह जब हम आते हैं ना, देखो कितनी भीड़ होती है, लोग दर्शन के लिए खड़े, वो दर्शन देने के लिए खड़े। अच्छा, हम कोई हीरो हीरोइन है क्या भाई? आप विचार करके देखो, हमें कौन देखना चाहे? हम कोई हीरोइन बाबा जी हैं? नहीं, बाबा जी है ना, तो देखना क्या चाहते हैं? मेरे भगवान इतने रूपों में मुझे प्यार देने आते हैं, हम ये देखते हैं।
गुरुदेव हमारा प्यार ही आप है।
हाँ, हम ये देखते हैं ना कि इन सब रूपों में मेरे भगवान प्यार करने आते, जिसके लिए हम जिंदगी भर, तो वो आज हमको आखिरी में। अब जीव जब भगवान से प्यार करता है, अब देखो मरने का भी डर नहीं, क्योंकि मर के मैं उन्हीं से मिलूंगा जिनके लिए जीवन भर भजा हूं, तड़पा हूं, चला हूं। तो भला जैसे तुम दस साल से इंतजार कर रहे हो किसी का और उसके मिलने का समय हो तो तुम्हें डर लगेगा क्या? तुम्हें तो उत्साह होगा। तो जीवन भर जिससे मिलने की चाह की, अब शरीर छूटकर उससे मिलने का समय आ रहा है, अब तो आनंद है। अच्छा, जिसने भगवान को नहीं भजा, अब परिवार से प्रेम किया, अब यही छूटने का समय आ रहा तो घबरा ली जाएगा वो कि जिनसे हमारा अपनापन है वो तो छूट रहे हैं, अब हम कहाँ जाएंगे? मर के पता नहीं कहाँ जाएंगे। हमें पता है मर के हमें कहाँ जाना है, अपनी लाडली जी के पास जाना है, अपने प्रभु के पास जाना है। तो वही हम सिखा रहे हैं कि यहां प्यार धोखे का है, यहां कोई किसी से प्यार नहीं करता। अपनी सुख वृत्ति से आपकी पूर्ति सुख की हो नहीं उसको परवाह, अपनी सुख वृत्ति की पूर्ति के लिए वो आपसे प्यार कर रहा है, अपनी सुख वृत्ति के लिए। आप गौर से देखना, बस बस।
अपना मतलब निकल गया।
और ये जब बात आपको समझ में आ जाएगी कि मेरे से कोई प्यार नहीं करता, अब मैं उससे प्यार करूंगी जो सिर्फ मेरे से प्यार करता है, और वो भगवान है, वो सिर्फ भगवान है।
पुनीत जी करौली राजस्थान से। राधे राधे महाराज जी, आपके चरणों में कोटि कोटि नमन। महाराज जी, मैं अपनी मनोदशा, आध्यात्मिक विकास तथा मानसिक शांति के लिए श्रीमद् भगवत गीता को पढ़ना चाहता हूँ, किंतु मुझे इसके नियमों का ज्ञान नहीं कि मैं इसको कैसे पढ़ूं, क्या, क्योंकि कभी समझ नहीं है।
वैसे पहले किसी संत से या भगवत प्रेमी भक्त से इसे सुनो बैठकर चुपचाप, और फिर स्वयं करोगे तो ज्यादा अनुभव होगा। आध्यात्मिक उन्नति के लिए, मन शांति के लिए प्रथम सुने भागवत भक्तमुख भगवत वाणी, भगवत वाणी गीता या भागवत, किसी भगवत प्रेमी महात्मा से सुने, ठीक है ना। अगर ऐसा अवसर नहीं मिल रहा तो पूज्य स्वामी श्री राम सुखदास जी द्वारा रचित बहुत सुंदर टीका की गई है, साधक संजीवनी नाम है उसका, वो खरीद लो और स्नान करके एकांत में पहले भगवान नाम जप करो और फिर पढ़ो अर्थ सहित। विस्तृत टीका है, फिर समझ में आ जाएगी। साधक संजीवनी टीका गीता प्रेस से मिल जाएगी, आप उसको खरीद लो। पूज्य स्वामी श्री राम सुखदास जी महाराज, नाम सुना होगा? नहीं सुना? हाँ, अभी नए जगत में आए हो तो नाम नहीं सुना। वो पधार चुके, अंतर ध्यान हो चुके, बड़े महापुरुष थे। गीता जी में ऐसी सुंदर टीका स्वामी जी महाराज ने की है, श्री स्वामी राम सुखदास जी ने, कि एक बार अगर ठीक से समझ कर पढ़ ले तो फिर और किसी टीका को पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। बहुत सुंदर, विस्तृत, बढ़िया आनंद में, मतलब जैसे नहीं कहते आनंद आ गया, रसोई चक्क बनी हो ना तो जैसे कहते आनंद आ गया, ऐसे स्वामी जी महाराज ने जो गीता जी की टीका की है, बिल्कुल सरल भाषा में दिव्यता खोल के रख दी गीता जी की। तो पहले तो नाम जप करो और किसी संत महाभागवत के मुख से गीता सुनो, और फिर एकांत में जब मनन करोगे तो ज्यादा लाभ मिलेगा। और गीता मनन करने के लिए सबसे पहला नियम है कि श्री कृष्ण भगवान को अपना मान ले, अपना स्वामी मान ले, मित्र मान ले, गुरु मान ले, सर्वस्व मान ले। यहीं से गीता जी प्रारंभ होती है। शिष्यस्तेहम साधिमाम प्रपन्नम, मैं आपका शिष्य हूं, मैं आपकी शरण में हूं। यहीं से भगवान गीता प्रकट करते हैं अपने श्रीमुख से। तो हम गीता का आनंद तभी ले सकते हैं जब भगवान को अपना माने।
हे कृष्ण, हे करुणामय, आप ही हमारे गुरु हो, आप ही हमारे मित्र हो, आप ही हमारे पिता हो, आप ही हमारे सर्वस्व हो। और फिर गीता जी पढ़े कृष्ण के हो के, तब वो गीता समझ में आएगी। और वो अपने आनंद के लिए, अध्यात्म उन्नति के लिए, दूसरों को उपदेश देने के लिए नहीं, अपने अध्यात्म उन्नति के लिए। तब फिर गीता जी रंग, गीता का रंग आ गया तो फिर वो जीवन मुक्त कर देती है, गीता जीवन मुक्त कर देती है। समझ पा रहे? नाम जप करो, अच्छे आचरण करो, यही गीता जी की योग्यता है। मान लो बाहरी स्नान करके बैठ गए, फिर क्या है? बाहरी स्नान क्या है? हम बाहरी स्नान का ज्यादा महत्व तो नहीं रखते बच्चा, ऐसा नहीं तीन बार स्नान करते हैं, पर बाहरी स्नान का महत्व नहीं, त्रिकाल स्नान करते बचपन से, पर बाहरी स्नान का महत्व नहीं रखते, क्योंकि पता है यही शौच भरी है, नहीं शौच लघुशंका यही तो भरी, मूत्राशय मलाशय यही है। अब जैसे एक बढ़िया रेशम की थैली हो और उसमें शौच भर दी जाए और ऊपर से पैक कर दी जाए, अब आप उसको बढ़िया जल से धो लो, और अगर जिसको पता है इसमें शौच भरी है तो वो छूना चाहेगा क्या? लगेगा ना पवित्र है यार, तुम बाहर से सौ बार धो दो है तो शौच ही। तो एक चमड़ी का भर खेल है, नहीं है मलाशय मूत्राशय है, तो क्या पवित्रता? पवित्रता मन की, मन की पवित्रता। तन की पवित्रता तो चाहे जितना धो लो अपवित्र ही बना रहेगा। मन की पवित्रता, मन कैसे पवित्र होता है? मन अपवित्र होता है संसार को अपना मानने से, और मन पवित्र होता है भगवान को अपना मानने से। भगवान को अपना मानकर जब हम नाम जप करते हैं तो अपवित्र पवित्रो वा सर्वावस्थांगतो पिवः या स्मरेत पुंडरीकाक्षम सवायाभ्यंतर शुचि। वो बाह्य और अंतर से परम पवित्र हो जाता है जो भगवान को अपना मानकर कमल नयन श्री हरि का स्मरण करता है। तो भगवान को अपना मानकर उनका स्मरण करते हुए जब गीता पढ़ोगे तो भगवान समझा देंगे। सोई जाने जे देहु जनाए, जिसे भगवान अपना ज्ञान दे देते हैं वही सच्चा ज्ञानी होता है। ठीक है जी।
पूजा गुप्ता जी दिल्ली से।
हाँ जी।
राधे राधे महाराज जी, आपके चरणों में कोटि कोटि नमन। महाराज जी, उड़िया बाबा महान ईश्वर प्राप्त संत थे, परंतु उनका महापरायण बहुत दुखद हुआ था। महाराज जी, इसके पीछे क्या
भगवान द्वारिकाधीश सर्वलोक महेश्वर, और परायण हो रहा है तो चरण में बाण संधान हो रहा है। जिन महापुरुषों ने अपने शरीर को पुराने कपड़े की तरह पहले से ही त्याग दिया है, तो पूर्व जन्मों का, अनंत जन्मों का प्रारब्ध होता है। बाबा के आश्रम में ही रहते थे। किसका प्रश्न है? हाँ, बाबा के आश्रम में ही रहते थे। तो मोर छल करने के लिए आए, पहले मना कर दिया निज सेवकों ने, पता नहीं उसके दिमाग में कौन सा कर्म प्रेरित करके लाया कि ऐसे निर्मल महापुरुष के शरीर को, जहां कुंतलों मनो पुष्प चढ़े थे, वहाँ गड़ा से से प्रहार। जिनका कभी स्वप्न में भी किसी के प्रति राग द्वेष हो ही नहीं सकता, वो तो सिद्ध महापुरुष भगवत ब्रह्म स्वरूप ऐसे महापुरुष की। तो केवल उड़िया बाबा की नहीं, बहुत से ऐसे महापुरुषों की लीलाएं हुई। मग्नानंद सरस्वती जी महाराज सेनपुर के, हम काफी समय वहां रहे हैं गंगा के किनारे। तो उन एक संत आए तो गांजा वांजा पीते थे, तो अन्य संतों ने उनको विरोध किया कि ऐसे संत को, तो स्वामी जी ने, मग्नानंद सरस्वती जी ने उसे विशेष प्यार दिया। और जब उनके पास दूध लाया जाता तो उसके पास जरूर भिजवाते। सबने कहा बड़ा उपद्रव करता है, अपने मतलब साधकों के लिए बहुत हानिकारक है। तो जब उनसे शिकायत करते तो कहते नहीं, यहाँ सब कोई रह सकता है, ये प्रभु का आश्रम है तो सब कोई रह सकता है। एक दिन वो बाबा से कहा कि आपका यश सुनकर हमको बहुत जलन होती है, तो उनका मिटा लो, आपको जैसे जलन मिटाना। तो फरसा टाइप रखता था, दो बजे रात के उठे मग्नानंद सरस्वती, आठ दस जगह उनको, और आठ दस शिष्य थे साहब को, फरसे गायब हो गए। देखो भगवान की तीन प्रकार की लीला है, सृजन, पालन और संहार। वो अपने आप से अपने आप का सृजन करते हैं, अपने आप से अपने आप का पालन करते हैं और अपने आप से अपने आप का लय कर लेते हैं। तो ब्रह्मबोध महासंपन्न जो पुरुष हैं, ये लीला करके दिखा रहे हैं कि शरीर की अंतिम गति यही है, तो इसका नाश ही है। कुछ हमको उस पर ज्यादा नहीं जाना चाहिए, हमें देखना चाहिए जीवित अवस्था में हमारे द्वारा परम पवित्र आचरण हो, भगवत चिंतन हो। अब इसके बाद शरीर की क्या लीला होगी। बड़े प्रेमी महापुरुष थे बक्सर के मामा जी, और एक्सीडेंट में शरीर पूरा हो गया। गाड़ी से जा रहे थे कथा कहने, तो बस एकदम राधा फिर शरीर। और जानकी जी को बहन मानते, इसीलिए जगत मामा थे बक्सर वाले। बड़ा विचित्र है अंतिम लीलाएं। तो जो संयोग बना है प्रारब्ध का, इस शरीर का अंतिम, वो होगा। सुनो भरत भावी प्रबल बिलख कहो मुनिनाथ, हानि लाभ जीवन मरण जस अपजस विधि हाथ। ये विधान के हाथ है। अगर मरना है जैसे तो वैसे मरना ये पक्का है। इसमें देखो भगवान ने अपनी लीला संवरण करने के समय दिखाया नहीं, अयोध्या अयोध्यानाथ परिकर सहित सरयू में, और द्वारिकानाथ अपने चरणों में बाण का संधान से कर अंतर। तो भगवान का कौन सा प्रारब्ध है, लेकिन लीला है, अंतिम संहार लीला, संवरण लीला, ये ऐसी है। भगवान की बड़ी विचित्र लीला है। इसीलिए जीते जी भजन कर ले और शरीर से राग मुक्त हो जाए, यही बा, खास बात है। बाबा तो जीवन मुक्त महापुरुष ब्रह्म स्वरूप थे, उनका तो कोई अंतर नहीं।
प्रवजल इटावा से। महाराज जी आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। महाराज जी जिन दिनों में परेशान रहता हूँ, समस्या में रहता हूँ, उन दिनों में मेरे ईश्वर में खूब ध्यान लगता है और जब मैं खुश होता हूँ तो ध्यान की कमी हो जाती है। महाराज जी क्या ये मानव स्वभाव है या यही स्वार्थ है?
अभी भगवान में ध्यान लगा नहीं बच्चा, नहीं अनुकूलता प्रतिकूलता और सुख दुख का कोई महत्व नहीं, ऐसा नहीं है। पर दुख में गाढ़ चिंतन तुम्हारा होता है और सुख में चिंतन भूल जाते हो, मुझे विश्वास ही नहीं होता। क्योंकि जब गाढ़ चिंतन होने लगेगा तो फिर उसका स्वाद मिलेगा, और स्वाद मिलेगा तो उससे बढ़कर सुख क्या है? फिर कौन सा सुख है जिसमें तुम प्रभु को भूल जाते हो? हम प्रभु को तभी भूलते हैं जब प्रभु से ज्यादा हमें कुछ अच्छा लगता है। आप देखना भाई, किसी वस्तु को हम तभी त्यागते हैं जब उससे श्रेष्ठ मिल जाए। तो प्रभु के गाढ़ चिंतन से श्रेष्ठ कोई सुख लगा, इसका मतलब स्वाद ही नहीं मिला। अगर स्वाद मिला होता तो त्रिभुवन की राज लक्ष्मी देने पर भी जो आधे पल के लिए प्रभु का विस्मरण ना करे उसे भगवान का भक्त कहते हैं। तो अभ्यास आपने शुरू किया है, अभी अभी कोई स्वाद तो मिला नहीं, तो इसलिए जब संसारिक अनुकूलता मिलती है तो हर्ष आ जाता है और हर्ष में फूल करके प्रभु को भूल जाते हो। और जब प्रतिकूलता आती है तब लगता है अभी समस्या का समाधान तो भगवान ही है, तो हम भगवान का स्मरण करने लगते हैं। वो कोई प्रेमी का भजन नहीं है, वो एक परिस्थिति का भजन है। लेकिन अच्छा है, किसी भी भाव से भगवान से अगर हमारा चित्त जुड़े तो मंगल ही होता है। तो अब आप विचारवान बनो, क्योंकि अब संत संग मिला कि कौन सी ऐसी वस्तु है जो हमें भगवान को भुलवा देती है, कौन सा ऐसा व्यक्ति है, कौन सी ऐसी घटना है, कौन सा ऐसा सुख है जो हम भगवान से भी श्रेष्ठ माने। तो जिस समय हम भोजन कर रहे हैं, जिस समय हम किसी से बातचीत कर रहे हैं, जिस समय हम किसी भी भोग को स्वीकार कर रहे हैं, उस समय में खास भगवान के नाम को पकड़ना चाहिए। एकांत में या दुख के समय जब तुम्हारा मन लग जाता है तो बड़े सौभाग्य का विषय है। अब हमको देखना, चलते हुए, बातचीत करते हुए, स्नान आदि क्रिया करते हुए या भोजन करते हुए या किसी भी क्रिया में भगवान का विस्मरण होता है। उनको जिनका अभ्यास दृढ़ नहीं है, हमको इन्हीं में अभ्यास करना है। जब अभ्यास दृढ़ हो जाएगा तो उठते बैठते चलते फिरते खाते पीते सोते जागते हर समय हमारी स्थिति भगवान में रहेगी, क्योंकि भगवान से बढ़कर अब हमारी दृष्टि में कुछ नहीं है। और जब तक भगवान से बढ़कर कुछ है तब तक विस्मरण है, पक्का है, है नहीं? आप देखो ना, मतलब आपके मिलने पर हमें भगवान की स्मृति गई, भूल गए तो आप श्रेष्ठ हो गए ना, भगवान लघु हो गए। मतलब हमारा इतना गिरा हुआ स्तर भगवान के लिए है कि नारकी भोग मिले तो भी हम छोड़ दें। मलमूत्र जनित देह जनित राग और इन द्वारों को भोगने का तो हमें भगवान का विस्मरण हो जाएगा। मतलब कितना हम कमजोर जगह में भगवान को बैठा ले गए। तो हमें भगवान को सर्वोच्च स्थान पर रखना है।
वो तभी माना जाएगा कि आपने भगवान को सर्वोच्च स्थान पर रखा जब किसी भी घटना, परिस्थिति, व्यक्ति, वस्तु, स्थान, चाहे वो अनुकूल हो या प्रतिकूल हो, भगवान का विस्मरण ना हो। सारे आचरण भगवान के अनुकूल हो और हम भगवान का जरा भी विस्मरण बर्दाश्त ना करें तो फिर हमारी स्थिति आ जाएगी। पर अच्छा है, हम आपको धन्यवाद देते हैं कि आप इस नई अवस्था में और भगवान की तरफ चल रहे हैं, जहां प्रमाद स्थिति काम आदि दोषों से युक्त होकर व्यसन आदि में बच्चे जाते हैं, वहां तुम भगवान की तरफ चल रहे हो। भगवान तुम्हारे ऊपर बहुत प्रसन्न है और विशेष कृपा तुम्हारे ऊपर है। तुम इसको समेटो। अब हर परिस्थिति में स्मरण करना शुरू करो। पांच मिनट के अंतर में एक बार नाम जरूर ले लो, इसको पकड़ो। हर पांच मिनट में एक बार राधा बोलो, चौबीस घंटे का नशा छा जाएगा। क्योंकि हर पांच मिनट में डर लगा रहेगा अगला पांच मिनट फिर ही ना चला जाए, क्योंकि मुझे राधा बोलना है। तो कितनी बार राधा स्मरण नाम हो जाएगा। हर पांच मिनट में अगर एक बार राधा बोलने का नियम तुम लो तो चौबीस घंटे का नियम वो पूरा उसमें ले आएगा। बहुत आनंद बच्चा, जीवन की सार्थकता भगवान के स्मरण में है। जो भगवान से विमुख होकर धन संपत्ति नाना प्रकार के भोग, ये एक बड़ा स्वप्न है। चालीस साल, पचास साल, अस्सी साल और शरीर छूटा, कुछ नहीं। जो हमने अशुभ कर्म किए या शुभ कर्म किए वही हमारे साथ जाएंगे। और यहाँ आए हो शुभ अशुभ दोनों को मिटा के भगवत प्राप्ति करने के लिए। शुभ अशुभ के लिए भोगने के लिए तो पशु पक्षी योनियां बहुत है, मनुष्य योनि ये शुभ अशुभ दोनों को मिटाकर नए प्रारब्ध की रचना, नए भाग्य की रचना करने के लिए, और वो सामर्थ्य भगवान में है। इसलिए भगवान की कथा सुनो, नाम जप करो, माता पिता परिवार की सेवा करो। जब कभी किसी की सेवा का अवसर मिल जाए तो उसमें भगवान की भावना करके, मेरे भगवान इस व्यक्ति के रूप में है, आज मुझे सेवा का अवसर मिला है, दिल खोल कर सेवा करो। सेवा से जो लाभ मिलता है ना, वो बड़ी बड़ी तपस्या से भी नहीं मिलता। पर हित सरिस धर्म नहीं भाई। जो दूसरों का हित करने की भावना है, ये बहुत जरूरी है अध्यात्म मार्ग में।
मैं यह छोटा अखाड़ा से आया हूँ, माता शारदा के धाम से। जी जी, बड़ी याद आई थी और माँ से बड़ी विनती किया कि आप एक बार दर्शन, माँ और माँ का स्वरूप आपने देखा। व्याकुलता होती, इतनी व्याकुलता होती थी कि एक बार खाली दर्शन, बस दर्शन की इच्छा। बाकी तो आप मेरे साथ चौबीस घंटों पर, मतलब जब से मिला हूँ ऐसा लगता है मतलब पकड़ लिया आपने, कोई समस्या नहीं है, हर समस्या का हल आप सामने बैठे रहते हैं। जीवन को आपने मेरे धन्य कर दिया। हर सांस में आप मेरे साथ में रहते हैं।
हर सांस पे, जो जीवन में कभी सोचा नहीं था।
बस। हाँ, जितना हम अपने चित्त को समर्पित करते जाएंगे उतना ही परिवर्तन होता चला जाएगा। संसार में समर्पित होगा तो दोष युक्त होगा, संत और भगवान में समर्पित होगा तो गुण युक्त हो जाएगा, भागवतिक दैवी संपदा आने लगेगी। चित्त का इशारा खेल है, चित्त का चिंतन अगर इधर हुआ तो पतन, और भगवान की तरफ हुआ तो महान उन्नति। भगवान प्रायः जहां उपदेश किए ना, उसमें अनन्य चिंतयन्तो माम अनन्य चेता सततम, चित्त को भगवान में लगाने की बात। तो भगवान ही संतों की वाणी में बैठकर चित्त को घसीट लेते हैं। अगर संत रूप ना हो तो भगवान तक पहुंचा ही नहीं जा सकता। जैसे वायु चंदन के वृक्ष की सुगंध को दूर दूर तक फैला देती है, अगर वायु ना हो तो आसपास के वृक्षों में सुगंध ही ना हो। चंदन है भगवान और वायु है संत जन। जैसे वायु सुगंध लेकर सबकी घ्राणेंद्रिय तक पहुंचा देती है, ऐसे भगवान का आनंद संत जन अपनी वाणी से, अपनी चेष्टा से, अपनी दृष्टि से सब में फैला देते हैं। भगवान है समुद्र और संत है मेघ। जैसे समुद्र से खारे जल को घसीट कर किरणों के द्वारा, और जब वो बादल बन के बरसता है तो मीठा जल बरसता और सबको प्राप्त होता है, पशु पक्षी फसल सबके पीने योग्य हो जाता है। ऐसे ही भगवान आनंद समुद्र हैं। और उस आनंद समुद्र का अवगाहन भगवान के संत जन उनके नाम रूप लीला धाम ऐसे खींच के और ऐसे बरसाते हैं, जगत को आनंद प्रदान करते हैं। तो भगवान की जब अतिशय कृपा होती तो संत समागम होता है, और संत की जब कृपा होती तो चित्त भगवान में स्थित हो जाता है। संत की कृपा का मतलब चित्त का भगवान में लग जाना, यही है, और दूसरा लाभ नहीं है। संत के संग का जो लाभ कहा जाता है, पहले जीवन का परम लाभ है संत संग। उमा संत समागम सम न लाभ कछु आन। और संत समागम का लाभ क्या है? चित्त का, मन का भगवान में लग जाना। भगवान में जे ही लगा तो सत्संगत संसृति कर अंता। सत्संग ने संसृति, जो आवागमन चक्र, पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम, उसका अंत हो गया। संत संग का, संत का यही चमत्कार है कि हमारा मलिन मन प्रभु में लगने लगे। हमारे मलिन मन की गति जो संसार की तरफ थी वो भगवान की तरफ थी। अगर ये नहीं तो या तो वो संत नहीं है और या फिर हम उनकी बात नहीं मान रहे। नहीं तो संत संग का सीधा फल है, बड़े भाग पाइब सतसंगा तो बिना ही प्रयास होई भव भंगा। संसार समुद्र से हमारा पार हो जाना ये संत संग का फल है। अगर संत संग मिला और हमारे दोष नष्ट नहीं हो रहे, भगवत वृत्ति नहीं बढ़ रही, तो हम जरूर मनमानी अहंकार पूर्ण आचरण कर रहे, नहीं परिवर्तन हो। और आपको रात दिन अनुभव होगा कि वो संत हमारे साथ है।
जब आप आज्ञा पे चलोगे तो जैसे आज हम सत्संग में कह रहे थे कि गुरुजन तो यहाँ बैठे रहते हैं।
वही मतलब, मतलब ऐसा लग रहा है जैसे कुछ बात होती ना, अरे ऐसा सवाल होता है, लगता आपने जवाब दे दिया, ये है तो ऐसा।
हाँ जी, वो है, वो यही बैठे रहते हैं, आज्ञा चक्र पर ही गुरुदेव बैठे रहते हैं।
से मिलो तो मतलब अजीब लगता है, ऐसा कुछ देखो तो ऐसा लगता है राधा रानी बैठी बगल में आप बैठे, ऐसा नहीं ऐसा करना है, तो वो ऐसा लगता है मतलब अरे।
जी जी।
गौरव कुमार शर्मा जी उत्तराखंड से।
राधा वल्लभ श्री हो।
राधा वल्लभ श्री हरिवंश गुरुदेव, आपके चरणों में कोटि कोटि नमन। महाराज जी, पिछले लगभग दो वर्ष से आपका सत्संग एवं एकांतिक वार्तालाप सुन रहा हूँ और उसके बताए मार्ग पर चलने का प्रयास कर रहा हूँ। महाराज जी, मेरा प्रश्न यह है कि दृष्टा भाव रखने के बाद भी कभी-कभी किसी कार्य के करने पर अहम तथा दूसरे के प्रति दोष दर्शन हो जाता है, जिसके बाद मैं ग्लानि का महसूस करता हूँ।
तो क्या देखो, आप सिद्ध तो हो नहीं गए, तो साधक में तो त्रुटि होती रहेगी। तो हमको क्या करना है कि जिस समय अहम हो उस समय तत्काल विचारवान होना है कि मेरे से क्या हो सकता है, ये तो मेरे गुरु की कृपा है, मेरे प्रभु की कृपा है, नहीं नहीं मेरे से नहीं। तत्काल उसमें काटो। अहंकार जब आ रहा है तो उसको काटो। अगर शरीर से कोई सत्कर्म बन जाता है, भागवतिक कर्म बन जाता है, प्रशंसनीय बन जाता है, तो हम उसको तुरंत भगवान से जोड़ते हैं, कृपा से जोड़ते हैं। और जब कोई असत्कर्म बनता है तो हम अपने अहम से जोड़ते हैं। जो सच्चे भक्त की पहचान है, गुण तुम्हार समुझे निज दोषा, जे सब भांति तुम्हार भरोसा, तुम्हें छाड़ गति दूसर नाही, बसहु राम तिनके मन माहे। तो हम जब दृष्टा भाव में अगर ज्ञान मार्ग में देखते हैं तो दृष्टा भाव में, तो फिर कर्ता कौन होता है जिसको अहंकार आ जाता है? तो उस समय आप अपने दृष्टा भाव से चूक गए तो फिर लौट कर आइए उसी दृष्टा भाव में और उसको काट दीजिए जो आपकी मान्यता हुई। अच्छा, दूसरे में दोष दर्शन, तो दूसरा कौन है? तो फिर दोष दर्शन क्यों? इसी बात को तो काटना है हमें, दूसरा है कौन? जैसे बिल्कुल सच्ची बात समझिए आप, एक लाख घड़े रखे हैं और उसमें सूर्य भगवान के एक लाख प्रतिबिंब पड़ रहे हैं, तो सूर्य एक लाख थोड़ी हो गए, और उन घड़ों के टूटने से सूर्य थोड़ी टूट जाएंगे। मान लो एक डंडा उठावे, सौ घड़े फोड़ दे, तो सूर्य का क्या बिगड़ा? ऐसे ये सब घड़े हैं, इनमें एक ही परमात्मा है और दूसरा नहीं है। तो हम परमात्मा देखने निकले या दोष देखने निकले? अब दोष देखोगे तो फिर दोष में फंस जाओगे, और अगर परमात्मा तत्व देखोगे तो दोष नहीं देखना है।
महाराज जी करता तो ऐसे ही हूँ, लेकिन कभी कभी हो जाता।
तो हाँ, उस समय भी हमें विवेक का प्रयोग करना, मतलब दस मिनट हमसे चूक हो गई तो जब हमें होश आया, हम उस दस मिनट को संभाला कि नहीं हमसे चूक हो गई थी। बार बार चूक संभालते संभालते एक दिन ऐसे हम दृढ़ हो जाएंगे कि हमसे चूक ही नहीं होगी। उसी को सिद्धावस्था कहते हैं। तो हम अभ्यासरत रहे, पर नाम जब चलता चलता है नाम जप? बिना नाम जप के सब माया लपेट में ले लेगी, ये दृष्टा भाव साक्षी भाव सब मिनट में लपेट। शिव विरंची का मोह है <laughs> को है बपुरान, अस जिय जानि भजिए मायापति भगवान।
आपकी कृपा से करता हूँ।
हाँ, नाम जप करते रहना, नहीं तो ये ज्ञान विज्ञान जो है ना, जो ज्ञानिन कर चित अपरई बरियाई विमोह बस करई। बहुत बलवान भगवान की माया शक्ति है, बड़ी जल्दी। ज्ञानिनाम अपि चेतांसी देवी भगवती हिसा बलादा कृष्ण मोहाय महामाया प्रेक्षति। भगवान को नमस्कार कि वो अपनी माया से हमें बचा के रखे। और नाम जप, नाम जपने ज्ञान विज्ञान कुछ काम नहीं करेगा। बड़े बड़े ऋषि मुनियों को भी क्षण में मोहित कर ले, ऐसी भगवान की प्रचंड माया शक्ति है। जो माया मुक्त है उनको घसीट ले। ये अपने लोग तो सब माया में ही फंसे। तो नाम जब चल रहा है तो निश्चित मंगल हो जाएगा, निश्चित भगवत प्राप्ति हो जाएगी।
चंपालाल राठी जी कोलकाता से। श्रद्धेय महाराज जी आपके चरणों में प्रणाम। महाराज जी मेरा प्रश्न है कि अगर कोई आदमी देनदारी छोड़कर दुनिया से विदा हो जाता है, उसके देनदारी छोड़कर उसके ऊपर कर्जा हो, उसके ऊपर कर्जा हो और चले गया, उसके वारिस लड़के ने अपने पिताजी की कर्जा चुका दिया, तो इस परिस्थिति में उस जाने वाले जीव को ऋण कर्ज से मुक्ति मिल जाती है?
है देनदारी कर्जा, हाँ हाँ मिल जाती, पक्का मिल जाता है, पक्का मिल जाता है। क्योंकि इसीलिए तो संतान की आकांक्षा की जाती है, और संतान के ऊपर मातृ ऋण, पितृ ऋण, ऋषि ऋण, देव ऋण, ये सब इसीलिए होते हैं। तो जो या तो भगवत प्राप्ति कर ले तो सब ऋणों से मुक्त हो गया, नहीं तो यदि संतान है तो आपको भगवत प्राप्ति भी करा सकती है। मान लो आपने भगवत प्राप्ति नहीं की, आप पधार गए और आपका पुत्र महान तपस्वी भजनानंदी, तो अपने भजन के प्रभाव से वो अपने 21 पीढ़ियों को तार देता है। तो पिता तो बहुत नजदीक हुए ना, 21 पीढ़ियां तर जाती हैं उस कुल की। सो कुल धन्य उमा सुन जगत पूज्य सुपनीत। जो भगवान का भजन करने वाला महाभागवत पैदा हुआ, 21 पीढ़ियां तर जाती हैं। तो ये तो सांसारिक कर्जा है। अगर वो सांसारिक कर्जा पिता का पुत्र निपटा देता है तो मुक्त, हाँ ऋण मुक्त हो जाएगा।
सर कोई अन्नदान धनदान गौदान दे जीवात्मा के पीछे
हाँ वो भी उसको मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, पक्का मिलेगा, क्योंकि ये सरकारी हिसाब किताब है। आप किसी को भी पुण्य दे सकते हैं अपना, जो आप, आपके पास धन है, आप 500 गौवें लिए, 500 गौवें आप किसी को दान दे सकते हैं। अच्छा, अभी वर्तमान वाले को दान दे के संकल्प करके जो शरीर छोड़ चुका है उसको दे सकते हैं आप, ये शास्त्रीय विधान है। पर उसके लिए संकल्पित, जो संकल्प बनाने वाला है वो ब्रह्म ऋषि, वो मंत्रवेत्ता होना चाहिए, क्योंकि ट्रांसफर करने के लिए पैसा फिर सरकारी कागजात से होगा।
मान लो जो बैंक में आपके जमा है तो आपको कहीं भेजना है, अमेरिका भेज दो, कहीं भी भेज दो, पर वो सरकारी ही होगा। तो ऐसे वैदिक सिद्धांत से आपके द्वारा गौदान हो और फिर उसका संकल्प पढ़ा जाए जो जीव शरीर छोड़ चुका है और वो भगवान को दिया जाए, तो वो भगवान के द्वारा वहां पहुंचेगा, उस जीवात्मा को प्राप्त हो जाएगा। ये विधान तभी तो पिंडदान किया जाता है, गौदान किया जाता है, शरीर पूरा होने वाले के लिए भागवत कथा कराई जाती है, भंडारा पवाया जाता है कि ये सब पुण्य उसको प्राप्त हो। हाँ बिल्कुल मिलेगा, मिलेगा। संकल्पित जब करके दिया जाता है उसको मिलता है।
महर्षि, ये तो पिंडदान और गौदान आदि हो गया, ये शास्त्रीय पद्धति के अनुसार पंडित जो भी होते हैं कर्मकांड के हिसाब से। महाराज जी, जैसे आपने बोला कि नाम जब भी हम ट्रांसफर कर सकते हैं,
ये तो सीधे भगवान को समर्पित करो, वो भगवान वहां पहुंचा देंगे। सीधे आप उस जीवात्मा को नहीं दे सकते, ये सरकारी नियम। जैसे हम एक हजार नाम जप किया, पहले भगवान को समर्पित करें कि हे करुणा में श्री कृष्ण चंद्र जी, ये नाम हम आपके चरणों में समर्पित करते हैं, इस नाम का फल हमारे पिता को मिल जाए, हमारे बाबा को मिल जाए, हमारे अमुक को मिल जाए, वो वहां ट्रांसफर हो जाएगा। कोई भी भगवान का जो सेवा कार्य है, भजन कार्य है, किसी को भी आप दे सकते हैं। और इसमें परम लाभ ये कि उसका तो लाभ हुआ, अब इस दान का फल आपको मिलेगा। अब जैसे कहते कि हमने अपना भजन दे दिया, अब हम तो खाली हो गए, नहीं, आपने उसको भजन दिया, उसका कल्याण हुआ, लेकिन उसको भजन देने का जो दान का फल है वो लौटकर आपके पास आएगा, कई गुना बढ़ करके आएगा। पर इतनी हिम्मत होनी चाहिए, पहले इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि अपना भजन, अपना पुण्य हम किसी को दान कर दे, फिर उसका फल लौटकर आपके पास डबल होकर आएगा, जो और आनंद प्रदान करेगा। तो अब ये तो अपने लिए भजन नहीं करे, दूसरे के लिए कौन भजन करेगा? आप सोचो अपने लिए भजन नहीं हो रहा, यहाँ अपने लिए सब सुख वांछा से परेशान है, तो दूसरों के लिए, पुरखों के लिए, जिंदा बाप को तो कवल नहीं दे रहे, मरे हुए को गौदान पिंडदान कौन करेगा? अब आज का समय आप देख लो ऐसा हो रहा है। वो तो जिनको धर्म का ज्ञान है वो बात अलग है, नहीं आज के बच्चे ऐसे हो रहे हैं, माता पिता की बिल्कुल मान्यता नहीं कर रहे, चाहे मनमानी ब्याह के लिए हो, चाहे मनमानी आचरणों के लिए हो, चाहे मनमानी कहीं भी, वो उनकी आज्ञा, उनका मतलब आदेश पालन करें ऐसा। और बड़े वो बूढ़े माता पिता का अपमान कर रहे हैं, यहाँ तक कि हाथ उठा देते हैं, यहाँ तक कि घर से निकाल देते हैं। तो तो जो कोई इस अध्यात्म से जुड़ा है वही ये बातें सोचेगा कि हम अपने माता पिता का उद्धार करें, अपने माता पिता के लिए गौदान करें, श्रीमद् भागवत का पाठ करावें या संतों को भोजन कराएं, उसका फल उनको प्रदान हो, गौ सेवा करें उसका फल उनको हो। नहीं तो आजकल के बच्चे तो अपने वासनाओं की पूर्ति में ही ज़्यादा वो पितृण, मातृण, देवऋण, ऋषि ऋण, इनसे कोई मतलब नहीं है, धर्म से कोई मतलब नहीं है। जिससे मन आया उससे अपना शरीर संबंध भाव किया, जहां जो जैसे मन आया वासनाओं की पूर्ति की, रसेंद्री जनेन्द्री इसी के शिष्णोदर परायण, कोई भागवतिक चर्चा कोई। ये तो बड़ा सौभाग्य है कि आप लोग आकर के संग सुन रहे हो। हमें सौभाग्य मानते हैं कि आज कलयुग में आप लोग चलकर आकर के सत्संग सुन रहे हो, नहीं तो कलयुग का ऐसा प्रभाव है। लोग देखो ना इतना माया में आसक्त है, बहुत मतलब अहंकार जनित चेष्टाएं, नशा, गंदे आचरण, तो भला पापवंत कर सहज स्वभाव जिनका बन गया है, तो भजन मोरते भाव न का जो पे दुष्ट हृदय सोई हुई, मोरे सन्मुख आओ कि सोई। ये तो बड़ी कृपा है भगवान की कि आज आप सत्संग में आए, आप सत्संग सुन रहे हैं, आप उसको जीवन में उतार रहे हैं, तभी यहाँ एक अक्षर भी उतारा है तभी आपको आने को मिलेगा। एक अक्षर भी उतारना चाहते हैं तभी आपको आने को मिलेगा, नहीं तुम्हारे मन को ही भगवान पलट देंगे, आने ही नहीं देंगे। वो अपने गंदे आचरणों में मन को लगाए रहते हैं। तो बड़े धन्य भाग हैं जो धर्म शास्त्रों को सुनते हैं, जो उसके अनुसार आचरण करते हैं, नहीं तो बहुत दुखी होना पड़ेगा। परिणाम जो आएगा बहुत दुखी परिणाम आएगा। आप आप लोग तो संसार में हो, समाचार सुनते हो, सब देखो। अब देखो जीव, हर जीव बचना चाहता है। अब छोटा सा मुर्गा है, बकरा है, अन्य जीव हैं, ये जो काट काट के खा रहे हो, तुम्हारा पाप नहीं बढ़ रहा, तुम्हें भोगना नहीं पड़ेगा, ऐसे भोगना पड़ेगा। अच्छा, अब ये पूरा मूल नहीं हिसाब किताब हुआ। शरीर छूटने के बाद अब जब जज के पास जाओगे, धर्मराज, वो न्याय अलग है, ये तो अभी ब्याज है, मूल तो वहां है। जो रास्ते में पिटाई होती है ना पुलिस करती, वो कोई न्याय थोड़ी पूरा हो गया, न्याय तो वहां जज के सामने होगा। ये तो तुम्हें ले जाने की पधरावनी है, यह पधरावनी बहुत संभल के, कर्म बहुत होश में। तो आज का जो नौजवान है वो बहुत कृपा कर रहा है कि सत्संग सुन रहा है, अपने को बदल रहा है। जैसे नव नवयुवक भाई आते हैं ना, कहते हैं महाराज जी हम आपको धन्यवाद देते हैं ऐसा वैसा, तो हम हाथ जोड़ के कहते हैं भैया तो धन्यवाद के पात्र आप लोग हो जो बात मान रहे हो। तो ये तो बहुत बड़े अच्छे विचार हैं कि अपने बुजुर्गों के लिए दान पुण्य करना, उनके लिए भगवत उद्धार की बातें करना। वर्तमान में विराजमान माता पिता की सेवा करने को बच्चे तैयार नहीं हैं।
महाराज जी आपके सत्संग से समाज में युवा पीढ़ी का बहुत कल्याण हो।
जी हाँ, भगवान की जी जी
से व्रत तो है ही, कोई बात नहीं है, युवा पीढ़ी का बहुत जबरदस्त कल्याण हो।
जी जी वो ये सब श्री ठाकुर जी महाराज की कृपा है कि भाई लोग हमारी बात मान रहे हैं, नहीं कोई ऐसा जादू तमाशा नहीं है, ये बात मान रहे हैं, ये कृपा कर रहे हैं। युवा भाई हमको प्यार दे रहे हैं, हमारी बात मान रहे हैं, तो भगवान उन पर कृपा करे, भगवान उनकी बुद्धि शुद्ध करे, शरीर स्वस्थ रखे, वो समाज सेवी, राष्ट्र सेवी, परिवार सेवी बने, जिससे उनका भी मंगल हो, हमारे समाज का मंगल हो।
महाराज जी आपकी वाणी शुद्ध देसी घी है जिसको सब लोग पान कर रहे हैं।
हाँ, मतलब हम ज्यादा पढ़े लिखे तो है नहीं, गांव में पैदा हुए, बचपन से गंगा किनारे रहे पूरा जीवन, अब भगवान ने सेवा दी है तो अब जैसे जो टूटी फूटी बात आती है, अनुभव की बात, इसमें ये बात खास जो बात है उसमें ये है कि खाई हुई बात है, केवल पढ़ी हुई बात नहीं है कि भाई हमने हाँ हमने हमने हलवा का पढ़ा लेकिन कभी चखा नहीं, वो बात नहीं है। हम पहले हलवा बना के पाया है, फिर हलवा बनाने का वर्णन किया है। तो वह ये जो बात जहाँ कुछ पाई भर रंग ला रही है, उसका कारण है कि जो हम आपको कह रहे हैं, ये जीवन हमारा पूरा भगवान की कृपा से उसी मार्ग में चला है, और उसी मार्ग में चलकर तब वो बात, नहीं तो बातें तो यही सब जगह होती है, सत्संग में नहीं होती। रंग तभी आता है जब भजन हो, तो भजन और बात दोनों मिलके आपका परिवर्तन कर सकते हैं।
मैं न्यूजीलैंड से आया हूँ जी, सिर्फ एक हफ्ते के लिए, सिर्फ आपको देखने, आपका चेहरा खींच के लेकर आया वहां से। दस दिन पहले मैं न्यूजीलैंड में घर पे बैठा था और मुझे पता नहीं था कि मैंने आपके पास जिंदगी में पहली बार vrindavan आया हूँ।
बड़ी कृपा श्री जी की।
2018 में मेरा एक्सीडेंट हो गया था जी, मेरी रीढ़ की हड्डी आठ टुकड़ों में खत्म हो गई थी और मैं दुनिया का तीसरा इंसान हूँ जो रीढ़ की हड्डी टूटने के बाद आज आपके सामने खड़ा भी हूँ। न्यूजीलैंड में इकलौता हूँ जी। मुझे ऐसे लगता है मेरा जो ये जीवन है आज आपको मिलने के बाद सफल हो गया।
ये भगवान की बड़ी कृपा है। भगवान की नाम जप करना और आनंदित रहना, ठीक है। हाँ, नाम जप करते रहना, आनंद।
हंड्रेड परसेंट वेंटिलेटर पे था जी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। नहीं, भगवान कर तुम अकर तुम अन्यथा कर तुम है वो। हाँ वही उनका चमत्कार तो है ना। देखो बताया ना, मेरुदंड टूटने के बाद हमने भी ऐसा सुना कोई आदमी किसी काम का नहीं रह जाता, और आप कह रहे कई जगह से टूटने के बाद।
आठ टुकड़े हो गए थे जी,
हाँ तो नहीं, भगवान की बड़ी
दोनों टांगे टूटी हुई है मेरी।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
यहाँ तक पेट जी आठ दिन खोल के रखा था पेट जी, यहाँ से लेकर यहाँ तक जी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
मैं न्यूजीलैंड में इकलौता हूँ जी।
हाँ नहीं, खूब नाम जप करो, इकलौते नहीं, भगवान है आपके साथ, ठीक है। आप खूब नाम।
मेरी बिटिया पूछती है कि आप ऐसी कौन सी क्रीम यूज करते हैं कि सूर्य से अधिक तेज है?
नहीं, क्रीम तो नहीं यूज करते कोई भी। आपको लगता है कोई क्रीम लगी है क्या? हाँ रज जरूर लगी, आप देख लीजिए रज।
कह रही है कि आप पूछ के आएगा। दूसरा, वो मेरे को कहते हैं एक बार अपना वो ठहाका मार के हंस दीजिए।
नहीं, उसके लिए तो प्रसंग होना चाहिए। उस प्रसंग में था। अब ऐसे ऐसे जैसे बलावटी हंसे तो कैसे हंसेगा? उसमें जब कोई श्री जी की ऐसी बात आती है और हृदय एकदम आह्लादित हो जाता, तब वो एकदम स्वरूप आता है ठाका। और रही क्रीम की बात, तो जिंदगी हो गई। अब बाबा जी क्रीम, <laughs> बाबा जी हो के क्रीम कैसे लगाएंगे? आपको लगता है कोई क्रीम लगी है? हाँ, पर ये जरूर है हम जिनका आराधन करते हैं वो बहुत सुंदर है। देखो माई सुंदरता की सीमा महारानी जी, हाँ लाडली जी। तो जब जिसका चिंतन किया जाता है तो उसकी आभा आती है। तो जैसे हम लाडली जी के हैं ना, तो आप अगर थोड़ा भजन करो तो आप गौर से देखोगे तो आपको लगने लगेगा कि लाडली जी की है, लाडली जी की आभा आने लगेगी। आपको दिखाई देगा कुछ दिनों बाद कि ये तो हमें लगता है कि लाडली जी का ही प्रभाव एकदम लाडली जू ऐसा आने लगेगा लाडली, क्योंकि जब भृंगी कीट दूसरे कीट को लाके अपना चिंतन कराता है तो भृंगी बन जाता है। ऐसे ही जब भगवान का चिंतन करते हैं, देखो अपने लोग किसी किसी संत को कहते हैं वो संत नहीं, वो तो साक्षात भगवान है, क्योंकि वास्तविक वो भगवान में इतना तन्मय हो गए कि भगवान हो। क्रीम से सुंदरता नहीं आती, क्रीम से सुंदरता नहीं, सुंदरता वो जो चित्त को चुरा ले, सुंदरता उसे कहते हैं जो चित्त को चुरा ले, वो होता है भागवती। वो बनावटी श्रृंगार से नेत्र लुभायमान कर सकते हो, चित्त नहीं। चित्त को जो चुराए उसे सुंदरता कहते हैं। वो श्री जी और लाल जी की होती है। हम उनके गुलाम हैं, हम उनके दास हैं, तो दास पे कहीं ना कहीं तो उनका प्रभाव है ही है ना। सरकारी जमीन है <laughs> ये सरकारी कब्जा है, या ठाकुर जी का कब्जा है, प्रिया जी का कब्जा है। दैवी संपदा जो होती है ना, वो भगवत भक्त में अपने आप जागृत हो जाती है। पर जो एक आकर्षण होता है वो भगवान का आकर्षण होता है। देखो हम जब सुबह आते हैं तो इतने लोग होते हैं और वो सब आनंदित होते हैं। ऐसा लगता है कि मतलब बूढ़े हैं तो जवान हैं तो बिटिया है तो माई है तो राधा राधा राधा, अच्छा इतनी जोर से चीखते हैं कि हमारी तरफ देख ले, और जब हम देखते हैं ना तो एकदम ऐसे हो जाते हैं। क्या होता है ऐसा? उनके अंदर एक आनंद की उमगन दिखाई दे रही। क्यों? जो मेरे अंदर प्रभु वही उनके अंदर प्रभु, वही प्रभु आनंद उमगन कर रहा है। उसमें और कोई साधना का काम नहीं, इसमें अपने इष्ट की कृपा दिखाई देती है, मेरी लाडली जी की कृपा दिखाई देती है। सबको आह्लाद होता है। भाई ऐसे है कि ठीक है खड़े हैं, संत जा रहे हैं, जय महाराज, ऐसे नहीं। आप देखो एक भी आदमी ऐसे नहीं होगा, कोई या तो कोई रो रहा है और या कोई बहुत आनंद में, एकदम देखते ही एकदम आनंद में। ये मेरी लाडली जी का प्रताप, ये श्री जी का प्रताप है। जी।
प्रवीण कुमार डोभाल जी। हे गुरुदेव, आपके चरणों में कोटि कोटि नमन। महाराज जी, गुरु बिनु भवनिधि तरे न कोई, जो विरंचि शंकर सम होई। हे गुरुदेव, जिन व्यक्तियों को कभी vrindavan आने व गुरु दीक्षा व सत्संग प्राप्त करने का सौभाग्य प्राप्त नहीं होता, तो महाराज जी उन व्यक्तियों को भगवान।
मोबाइल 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 से सत्संग सुनो, भाव से गुरु मान लो, सत्संग में जो आज्ञा है वो पालन करो, भगवत प्राप्ति हो जाएगी। मानने से है ना, जब माटी के द्रोणाचार्य बना करके, जबकि असंभव है, देखो, गुरुजी ने कहा राम राम बोलो, कृष्ण कृष्ण बोलो, हम जप रहे हैं, उनको गुरु मान लिया, कितना सहज सहज है। लेकिन प्रत्यंचा चढ़ा करके धनुर्विद्या में प्रकांड हो जाना, बहुत प्रवीण हो जाना, ये तो असंभव बात है ना। मिट्टी की मूर्ति गुरु की बना के, क्योंकि उसके लिए हमको हर चेष्टा का ज्ञान प्रगट में चाहिए ना। वो केवल मिट्टी मिट्टी की मूर्ति, लेकिन गुरु महिमा अखंड मंडलाकारम व्याप्तम चराचरम, तो मिट्टी में भी गुरुदेव, तो मिट्टी की मूर्ति बनाकर जब गुरुदेव सिखाया नहीं और धनुर्विद्या में प्रवीण हो गए कि गुरुदेव को भी पता नहीं, तो आप मोबाइल से किसी भी संत को गुरु मानकर उनकी आज्ञा से अगर चले तो क्या आपको भगवत प्राप्ति नहीं हो जाएगी? क्यों? आप बोलिए, किसका प्रश्न है? तो हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी?
मेरा कहना है जैसे उन्हें कभी ऐसा तो सॉरी ने
कभी vrindavan ना आओ, कभी हमसे मत मिलो, लेकिन हम बोल रहे हैं राधा राधा जपो। अब ये अगर अमेरिका में तुम्हें सुनाई दो, राधा राधा जपने लगो और हमारी आज्ञा से चलने लगो, पराई माता बहनों की तरफ व्यभिचार दृष्टि मत रखो, मांस मदिरा मत पियो, सात्विक वृत्ति से रहो, वहीं भगवत प्राप्ति हो जाएगी। अमेरिका में vrindavan मिल जाएगा।
लेकिन महाराज जी हम क्या कर सकते हैं अंध व्यक्तियों के लिए?
है?
ये कह रहे हैं कि आगे लिख रहे हैं कि क्या मैं भी उनके लिए नाम जप कर सकता हूँ सबके लिए?
देखो, संत महात्मा तो सबके लिए जपी रहे, सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संत निरामया। पहले आप छक लो, आप भगवत प्राप्ति कर लो। आप इतना छक कर नाम जप करो कि आपको भगवत साक्षात्कार हो जाए, तो पूरे त्रिभुवन में कहीं कोई और आई नहीं भगवान के सिवा, तो किसका कल्याण करोगे? गीता में भगवान जी कह रहे, मत्ता परतरम नान्यत किंचित अस्ति धनंजय, मेरे सिवा और कोई है नहीं। तो भ्रम अपना मिटाना है, दूसरों का नहीं। भगवत प्राप्ति अपने को करवा ली, दूसरों को नहीं। हमारा चश्मा जे भी ठीक हुआ तो जित देखूं तित श्याम मई है। गोस्वामी तुलसीदास जी का जब भाव नेत्र खुला तो जड़ चेतन जग जीव जत सकल राम मैं जानी, बंदौ सबके पद कमल सदा जोरी जुगपाल। सब में भगवान का। अब किसका उद्धार करना है? उद्धार अपना करना है। हमारी दृष्टि बदल जाए तो सृष्टि भगवान ही बने हुए है, दूसरा कोई नहीं है। और जब हम में भगवत प्राप्ति का रंग चढ़ेगा ना, तो आपके स्पर्श से, आपके दर्शन से, आपके संभाषण से, आपकी छोटी छोटी चेष्टाओं से लोगों का कल्याण शुरू हो जाएगा। करना नहीं पड़ता, अपने आप कल्याण होने लगता है। पहले हमको छक के भजन करना है, पहले हमको देहाभिमान मिटाना है, पहले हमको नानात्व बुद्धि हटानी है, सब में ईश्वर दिखाई दे, यहां तक हमें चलना है। आगे की बात फिर सोचना, पहले यहां तक पहुंचो।
हर तीन महीने में बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है, फिर आपके कारखाने में आके इसको चार्ज कर लेते हैं तो अच्छा लगता है, नहीं तो वहाँ पर पड़े रहेंगे ठीक है, लेकिन यहाँ पर आपसे दर्शन
नहीं, इनका प्रश्न था कि जो आ नहीं सकते, जो मान लो नहीं आ सकते हैं, तो उनके भी कल्याण, और जो आ जाए तो अब फेस टू फेस जो बात है, अब वो हाँ वो कैसे है, मोबाइल का गुलाब जामुन और दुकान से अंतर हो गया ना।
आपको देखना जरूरी है।
अब जो नहीं आ सकते तो फिर उपाय तो बताया जा सकता है ना, उनका कल्याण नहीं रुकना चाहिए, कल्याण हो जाएगा। संत वचन मानने से कल्याण हो जाएगा। आप मान लो तो vrindavan वहीं पहुंच जाएगा, संत वहीं पहुंच जाएंगे। मान लो हम नहीं जाते तो कोई ना कोई संत तुमसे मिलेगा, तुम्हारा कल्याण करेगा। जब कोई जीव व्याकुल होता है अपने कल्याण के लिए तो भगवान उसके अंतर में बैठे हुए हैं, वो ऐसे ही मिला देते हैं, या बुला देते हैं या भिजवा देते हैं, वहीं पहुंचा देते हैं। वो भगवान विधान बनाते हैं। पर जीव के अंदर कल्याण की इच्छा जागृत तभी होगी जब सत्संग होगा। अगर संत संग ना मिले तो कल्याण की इच्छा ही नहीं हो सकती। क्यों? आप विचार करो।
बाबा जी एक ऐसी चीज है, संत ज्यादातर vrindavan में ही मिलते हैं, अपने वहां पर संत ढूंढने से नहीं मिल रहे अभी। बाबा जी आपके कहने अनुसार हम गाय की रोटी बना के बाहर जाके देखते भी हैं कि कोई है या नहीं, कोई नहीं होता, सब सफाई।
नहीं, देखो, पहले सब संत सुखी विचरंत मई, अब संत विचरण करे तो कह रहे बच्चा चोर मार डालते दो दो तीन तीन संतों को। तो अब संतों को भी तो लगने लगा कि भाई अब जाएंगे हम रोटी मांगने, कहेंगे बच्चा चुराने आए तो मार डाला जाएगा। जो बच्चा चुराने वाले होंगे उनका अलग, तुम पकड़ ही नहीं पाओगे उनको, वो तो अलग उनका होता है। अच्छा मान लो हम कह रहे हैं अगर हमें शंका है कि बच्चा चुराने वाले हैं तो उनको कैद कर लो, कमरे में बंद कर लो, पुलिस को बुलाओ, जानकारी कर लो कहाँ से आए कैसे आए, और फिर कानून हमारा उनको दंड देगा। अब ऐसे घेर के मार लाठी मार लाठी मार डाला, वो कौन सा पा, पायल घर नहीं। अब जैसे नौजवान बच्चे हैं, अभी गांव में जाएं, अन्यत्र ब्रज में तो मांगने में अभी मर्यादा है, बाहर अगर घरों में मांगने जाएं तो लोग मतलब उपहास करेंगे, लोग मार देंगे। नहीं, पहले संत गांव-गांव विचरण करते थे, बहुत से महात्माओं जो गांव में आते, कुछ ऐसे स्थान होते जिनमें रुकते, प्रवचन करते। अब तो हाँ, अब तो अब तो बड़ा मतलब विचित्र खेल है। तपसी धनवंत और दरिद्र ग्रही कलि कौतुक तात लजा। <laughs> अब तो भैया मतलब बड़ी विचित्र व्यवस्था है। हाँ, बहुत कलयुग का बड़ा भजन करके निकल जाओ, यही खास बात है। ले तो फसाओ फसाओ, हर गली में फसाओ है, हर कदम में फसाओ है। भगवान की प्राप्ति बड़ी कठिन है।
आपके आदेश अनुसार रोज घर के बाहर जाके देखते हैं कोई संत, कोई संत, कोई संत नहीं।
समय हो गया ना इस, अब नहीं, अब नहीं मिलेगा। हाँ, अब नहीं मिलेंगे, अब ऐसे नहीं मिले, बहुत कठिन हो गया। अब जो संत जाने वो अपनी अपनी गुफा, अपने अपने मकान बना करके चुपचाप भजन कर रहे हैं, क्योंकि कलिकाल का ऐसा प्रभाव है। अब ये काशी है, हरिद्वार है, vrindavan है, अयोध्या है। अब हाँ, अब ऐसे संत जन पाए जाएंगे। अब भ्रमण
इसीलिए यहीं पर आने का दिल करता बाबा जी।
हाँ, नहीं तो आओ, जिनको नहीं आने को मिलता वो मोबाइल से सुन ले, लेकिन जिनको आने को मिलता है सौभाग्य तो धन्य भाग है, आना चाहिए महीने दो महीने में। और जिनको सुविधा है एक बार जरूर आ जाना चाहिए। दर्शन संभाषण बिहारी जी राधा वल्लभ जी से आंख मिला ले, ये सौभाग्य मोबाइल से थोड़ी मिलेगा। अब जैसे ऐसे आप जो आनंद ले रहे हैं वो मोबाइल से थोड़ी मिलेगा।
आनंद तीन महीने तक चलेगा बाबा जी, ऐसे ही सोचते मन में सबसे सोचते सोचते बाबा जी से बात हुआ।
<laughs>
राधा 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 राधा
राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा राधा।